नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, मैं लेकर हाजिर हूँ Madhya Pradesh police practice set third, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों सामान्य ज्ञान एवं सामान्य विज्ञान। टॉप 25 क्वेश्चन मैंने ऐड किए हैं दोस्तों इस पार्ट में, और इसके पहले के दो पार्ट ऑलरेडी चैनल में अपलोडेड है, उन्हें भी जाकर विजिट करें। वीडियो पसंद आते तो वीडियो को लाइक करें। चैनल में जो लोग नए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, कांस्टेबल जनरल ड्यूटी भर्ती परीक्षा के जो है एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं, लेकिन कुछ साइट बिजी होने के कारण जो अभी डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, तो ऐसे में घबराने की ज़रूरत नहीं है, जल्दी वह डाउनलोड हो जाएंगे। अब समय बचा है practice set लगाने का, मॉक टेस्ट लगाने का, तो इसी के बेसिस पर मैंने जो है practice set लाने को सोचा चैनल पर। तो यदि आपको वीडियो पसंद आते है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कुछ गड़बड़ लगती है आपको और कुछ इसमें आप जो है अच्छा चाहते हैं तो बताइए, मैं आप इसमें इंक्रीज़ करने की कोशिश करूँगा। तो इसी के साथ में जो है वीडियो को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने मैं प्रदर्शित कर रहा हूँ। सो पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर। मेरे आंसर बताने से पहले आंसर आप सोच लीजिएगा कौन सा आंसर हो सकता है, और 25 में से आपने कितने अटेम्प्ट किए कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे पहले रोजगार गारंटी योजना शुरू की? किस राज्य ने जो है सबसे पहले यहाँ पर रोजगार गारंटी योजना जो है कब से हुई थी, पहले बात कर लेते हैं दोस्तों। 2005 से हुई थी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत, 2005 से हुई थी दोस्तों, और सबसे पहले शुरू किया था महाराष्ट्र राज्य ने। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, महाराष्ट्र राज्य ने जो है शुरू की थी रोजगार गारंटी योजना। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से किसे विश्व बैंक के सॉफ्ट लोन विंडो के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों पहला है आईडीए, दूसरा है आईबीआरडी और तीसरा है आईएफसी और तीसरा है एमआईजीए। तो यहाँ पर निम्नलिखित में से जो है दोस्तों आईडीए यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। आईडीए को जो है बैंक के सॉफ्ट लोन विंडो के रूप में जाना जाता है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है दोस्तों। अगले प्रश्न की बात करेंगे, भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? पहला है नगेंद्र सिंह, दूसरा है सुकुमार सेन, तीसरा है टी एन मेनन। दोस्तों यहाँ पर माफ़ी चाहते हैं, मिसप्रिंट है, टी एन मेनन है यहाँ पर, और चौथा है टी स्वामीनाथन। तो राइट आंसर क्या हो सकता है कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों भारत के पहले चुनाव आयुक्त की बात करें हम तो राइट आंसर होता है हमारा option number B Sukumar Sen. Sukumar Sen थे दोस्तों भारत के पहले चुनाव आयुक्त।
आगे है, भारत का राष्ट्रपति होने के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? ये क्वेश्चन तो पता ही होना चाहिए, यह नहीं पता तो क्या पता। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पैंतीस वर्ष होनी चाहिए भारत के राष्ट्रपति होने के लिए न्यूनतम उम्र। अगले प्रश्न पर चलते हैं। केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री ने इनमें से किस स्थान से स्वच्छ भारत ऐप का प्रारंभ किया था? केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री ने इनमें से किस स्थान से स्वच्छ भारत ऐप का प्रारंभ किया था? तो दोस्तों केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री है, उन्होंने किया था राष्ट्रीय संग्रहालय, जो कि है दोस्तों नई दिल्ली में। यहाँ से जो है स्वच्छ भारत ऐप का प्रारंभ किया था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। आगे बात करेंगे दोस्तों, क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, साइंस का क्वेश्चन है। राइट आंसर होता है हमारा यहाँ पर मैक्स प्लांक। मैक्स प्लांक है दोस्तों क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मृदंगम किस प्रकार का वाद्ययंत्र होता है? तो जो है मृदंगम है दोस्तों, एक प्रकार से दो मुंह वाला ढोल होता है। इस क्वेश्चन का जो है ऑप्शन ए राइट आंसर होता है, दो मुंह वाला ढोल होता है दोस्तों मृदंगम। आगे है, संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो दोस्तों यहाँ पर जो है हैदराबाद, हैदराबाद इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। संविधान सभा में जो है हैदराबाद की देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। आगे है, अध्यक्षात्मक शासन का उदय सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पहला है यूगोस्लाविया, दूसरा है मिस्र, तीसरा है स्विट्जरलैंड, चौथा है संयुक्त राज्य अमेरिका। तो अध्यक्षात्मक शासन का उदय सर्वप्रथम हुआ था दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका से प्रारंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। आगे है, वर्तमान समय में किस प्रकार की बेरोजगारी भारतीय राष्ट्र के लिए एक गंभीर चुनौती है? दोस्तों वर्तमान समय में जो देखने को मिल रही है सर्वाधिक जो है दोस्तों शिक्षित बेरोजगारी है। जो शिक्षित युवा हैं जो बहुत ज़्यादा यहाँ पर बेरोजगार रहते हैं। तो इसी प्रकार से जो है वर्तमान में शिक्षित बेरोजगारी है दोस्तों। शिक्षित युवा जो है ज़्यादा आंदोलन करते हैं, लेकिन इनको इनकी जो है मांगों को पूरा नहीं किया जाता है। तो इस प्रकार से जो शिक्षित बेरोजगारी भारत में बहुत गंभीर चुनौती खड़ी कर सकती है या है अभी की वर्तमान स्थिति की बात करें तो।
आगे बात करेंगे सस्ती मुद्रा से तात्पर्य है। दोस्तों पहला है ब्याज की कम दर, दूसरा है बचत का निम्न स्तर, चौथा है सॉरी तीसरा है आय का निम्न स्तर, चौथा है निम्न जीवन स्तर। दोस्तों सस्ती मुद्रा की बात करें तो इसका तात्पर्य है ब्याज की कम दर से। ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ब्याज की कम दर से है तात्पर्य सस्ती मुद्रा का। आगे है बुल फाइटिंग निम्न में से किस देश का लोकप्रिय खेल है? दोस्तों अक्सर आपने टीवी में देखा होगा बुल फाइटिंग और यूट्यूब पर भी जो है बहुत फेमस है। तो यह है दोस्तों मुख्य रूप से स्पेन का लोकप्रिय खेल है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बुल फाइटिंग जो है स्पेन का जो है बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय खेल है। आगे है जे ए फ्लेमिंग निम्न में से किसके आविष्कारक है? तो पहला है वायरलेस टेलीग्राम, दूसरा है डायोड बल्ब, तीसरा है विद्युत प्रकाश प्रवाह और चौथा है दोस्तों रेडियम। तो जे ए फ्लेमिंग की बात करें दोस्तों, यह है डायोड बल्ब। डायोड बल्ब के आविष्कारक हैं दोस्तों J A Fleming. Option B इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। आगे बात करेंगे मगहर नामक स्थान किस महापुरुष से संबंधित है? मगहर नामक जो स्थान है दोस्तों यह संबंधित है कबीर। कबीर से संबंधित है मगहर नामक स्थान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली प्रथम महिला। प्रथम महिला कौन थी? ज्ञानपीठ पुरस्कार कर, प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आशापूर्ण देवी थी दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कौन सा राज्य मध्य प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आपके आपके ऊपर छोड़ता हूँ मैं, इसका आंसर आपको कमेंट करना है। क्वेश्चन नंबर सोलह का जो आंसर है आपको कमेंट बॉक्स में जो है कमेंट करना है, बहुत ही ईजी है। कमेंट में बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर कि मध्य प्रदेश के साथ कौन सा राज्य अपनी सीमा साझा नहीं करता है। आगे है मध्य प्रदेश से गुजरने वाली महत्वपूर्ण अक्षांश है। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर की बात करें हम, राइट आंसर हो जाएगा कर्क रेखा जो है मध्य प्रदेश के एकदम बीचों बीच से होकर गुजरती है। मध्य प्रदेश को दो भागों में बांटती है कर्क रेखा, उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांश में बांटती है कर्क रेखा जो कि मध्य प्रदेश के मध्य से होकर गुजरती है। आगे है कोशिका में न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी?
दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इसका रॉबर्ट ब्राउन। दोस्तों रॉबर्ट ब्राउन ने की थी कोशिका में न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम की थी रॉबर्ट ब्राउन ने। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पहला है माइकोलॉजी, दूसरा है मायोलॉजी, तीसरा है एस्ट्रोलॉजी, चौथा है नेफ्रोलॉजी। क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। दोस्तों मांसपेशियों का अध्ययन कहलाता है मायोलॉजी। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, मायोलॉजी कहलाता है मांसपेशियों का अध्ययन। नेक्स्ट है पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है। पहला है वनस्पति, दूसरा है जानवर, तीसरा है वायु और चौथा है सभी विकल्प सही है। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा लिखने में मिसप्रिंट है, सभी विकल्प सही है, सभी विकल्प सही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है हमारा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों सभी विकल्प यहाँ पर सही है। वनस्पति, जानवर और वायु पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है। नेक्स्ट है इनमें से सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर किसे माना जाता है? सो पहला है लेज़र प्रिंटर, दूसरा है जेट प्रिंटर और तीसरा है थर्मल प्रिंटर, चौथा है डिजिटल प्रिंटर। दोस्तों इनमें से सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर जो है लेज़र प्रिंटर, जो आमतौर पर यूज़ हो रहे हैं अभी, लेज़र प्रिंटर सबसे तेज गति के प्रिंटर माने जाते हैं। आगे है निम्नलिखित में से किस पुस्तक का संबंध मोगली नामक पात्र से है? माफ़ी चाहते हैं यहाँ पर मिसप्रिंट है थोड़ा। निम्नलिखित में से है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक का संबंध मोगली नामक पात्र से है? तो दोस्तों आपने अक्सर कार्टून में देखा होगा जंगल बुक, जिसमें मोगली रहता है और इसका संबंध जो है। सो गाइस अगला क्वेश्चन है, किसी तत्वों के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं। तो यहाँ पर हम राइट आंसर की बात करेंगे दोस्तों, किसी तत्व के जो रासायनिक गुण निर्भर करते हैं दोस्तों परमाणु संख्या पर निर्भर करते हैं। ऑप्शन भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, किसी तत्व के रासायनिक गुण जो है परमाणु संख्या पर निर्भर करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। दोस्तों पिछले प्रैक्टिस सेट में हमने पढ़ा था कि लाल लिटमस को नीला कौन करता है? लाल लिटमस को नीला, लाल को लाल को नीला करता है दोस्तों भस्म, भस्म यानी कि क्षार। तो लाल को नीला करता है दोस्तों क्षार, और यहाँ पर पूछा गया है नीले को लाल, तो यह करेगा दोस्तों अम्ल। ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। और बात करेंगे लास्ट क्वेश्चन की इस पार्ट का, डेसिबल की सहायता से क्या मापा जाता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन है, आंसर बताने की ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी बता देते हैं। ध्वनि मापी जाती है दोस्तों डेसिबल में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। तो दोस्तों ये थे हमारे पार्ट थर्ड के प्रैक्टिस सेट थर्ड के 25 क्वेश्चन। I hope video आपको पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आप ऐसे ही और प्रैक्टिस सेट चाहते हैं तो कमेंट में बताइएगा, इसमें कुछ कमी रही होगी तो इम्प्रूव करने के लिए बताइएगा कमेंट में क्या कमी रही, तो मैं उसे अगले पार्ट में जो है इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा दोस्तों। सो इसी के साथ में मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So good bye.